Kamila Shamsie को। Kamila Shamsie एक पाकिस्तानी बरतानवी मुसन्निफ़ और नावल निगार हैं जो कि अपने award winning novel Home Fire की वजह से जानी जाती हैं। शमसी ने अपना पहला novel the City by the Sea, जबकि वो पच्चीस साल की थी उस वक्त ये 1998 में पब्लिश हुआ, जबकि इन्होंने ये उस वक्त लिखा था जब ये कॉलेज स्टूडेंट थी और इसे शॉर्ट लिस्ट किया गया जॉन लेवेलिन राइस प्राइज़ के लिए यूके में। और इसके अलावा शमसी को 1999 में Prime Minister's Award for Literature in Pakistan भी मिला। इनका जो दूसरा नॉवल है साल्ट एंड सैफरून, इसके बाद इन्हें सेलेक्ट किया गया Orange 21 Writers of twenty first Century. और इनका जो तीसरा नावल है Kartography, उसे पूरी दुनिया में शोहरत मिली और उसको भी शॉर्ट लिस्ट किया गया जॉन लेवेलिन रीज अवार्ड के लिए। Kartography और उनका जो अगला नावल था Broken Verses, इन्हें
पेट्रस बुखारी award मिले।
for the Academy of Letters in Pakistan. और उनका जो पांचवा नावल है Burnt Shadows, इसको शॉर्टलिस्ट किया गया ऑरेंज प्राइज़ फॉर फिक्शन के लिए। A God in Every Stone, ये भी 2015 में शॉर्टलिस्ट हुआ वाल्टर स्कॉट प्राइज़ के लिए और इसे Belle Women's Prize for Fiction भी मिला। इनका सातवां नावल Home Fire, वो काफ़ी अरसे तक बुकर प्राइज़ के लिए शामिल होता रहा और 2018 में इसे वुमेन प्राइज़ फॉर फिक्शन का अवार्ड भी मिला। 2009 में इन्होंने एक short story The Desert Torso Oxfam Oxtail के प्रोजेक्ट के लिए डोनेट की, जो कि एक प्रोजेक्ट था जिसमें क्या 38 ऑथर्स की स्टोरीज़ शामिल थी और उसकी स्टोरी एयर कलेक्शन में भी शामिल हुई। और इसके अलावा इन्होंने 2011 में जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल भी अटेंड किया, जहां पे उन्होंने स्टाइल ऑफ राइटिंग पे गुफ्तगू की। 2013 में इन्हें Granta list of 20 best young British writers में इंक्लूड किया गया और इसके अलावा ये रॉयल सोसाइटी ऑफ लिटरेचर की फेलो भी हैं।